एक तरफ पूरा देश कोरोना वायस से लड़ रहा है और वहीं दूसरी ओर पाकिस्तान अपनी नापाक हरकतों से बाज आने का नाम नहीं ले रहा है दिन प्रतिदिन कई सिमावर्ती इलाकों में पाकिस्तान की ओर से गोली बारी की जा रही है आज पुंच के शाहपूर सेक्तर के किर्णी, मधार कस्बा और दिग्वार में पाकिस्तान की ओर से लगातार गोली बारी की गए जिसका भारतिय सेना ने दिया मुहतोर जवाब रमजान के इस पाक महिने में भी हर दिन पाकिस्तान गोली बारी करता आ रहा है और जिस कारण सिमा के पास के सभी गाउं में रहने वाले लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है पाकिस्तान प्रतिदिंग गोली बारी कर रहा है और उसे मून की खानी पड़ रही है वहां के लोगों का कहना है कि पाकिस्तान को जल्द से जल्द सबक सिखाया जाए PNI के लिए पूंच से सनी शर्मा की रिपोर्ट से जल्द से साथिन पूंच से जल्द से से सिखाया जाए तो जल्द से वांच से जली खर्मा कर दो क्या रहा है कर दो कि बाद्ट जो ँड़ शिर और तोल नग बनिया अगनी खो मुशथर और हो जड़ा शिर सुदके जिल कस अड़ आव़ा खब हो ज़िए पर देद। वोग्वें ऑलुई ग्री का फ़्रम्लिफ कर दो ज़िए्या फोंगे ज़ दो आपक पम झालिए कि अच्छाइब करेने वाला हूं यहां डेट बजे फाइरिंग शुरू हो गई थी और यह फाइरिंग का मौल यहां रोज का बना हुआ बड़े परेशान हैं, लोग उदर से रमजान हैं, उदर से जमीनदारी का वक्त है, तो लोग बड़े प्रेशान हैं और इम लोगों को बड़ा ن 밥 taking है कि इनकी ये जमीनदारी का सल्जला जो इस साल का जो ये ठप हो जाएगा हम चाहते हैं लोगों की भी ये आवाज है कि हमारी दोनों ये हकोमते मिल बैठ के कोई ऐसी बात करें कि सीज फायर का या फायर बंदी का कोई सल्जला बनाएं तो उसमें लोग जो है ये वाडर के किसे हाथ तक आराम से रह सकते हैं और आपनी जमीन वगेरा का काम जो है ये किसे हाथ तक अपना टाइम पर कर सकते हैं